मित्रों, अभी तक जो भी मैंने बोला है सभी वीडियो का अगर सार एक वाक्य में बोल दूं और जो भी अभी तक मैंने अध्यात्म के बारे में जाने हैं तो उसके आधार पर कोई मोटो और उसका संदेश आपको बता दूं तो क्या होगा वो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो ये होगा, तीन फ्रेज होंगे उसमें। पहले होगा अपने को ना कुछ जानो और दूसरे के अहंकार पर दया करो और सभी तरह फैला हुआ जो चेतना है उसके ऊपर प्रेम करो। मित्रों, ये है सार थीम इसका। हम इसको एक एक करके समझेंगे। पहला, अपने को ना कुछ जानो। मित्रों, हम जब भी अपने को कुछ मानेंगे, कुछ जानेंगे, तभी हम भ्रम में होंगे, तब अहंकार होगा। तो इसीलिए आप जहाँ भी हो, जो भी कर रहे हो, आपको लगातार ये बात ध्यान देनी है कि आप कुछ है नहीं। आप करना जो करना है, बड़ा बड़ा काम भी हो सकता है, छोटा छोटा काम भी हो सकता है, मगर वो काम करते वक्त आपको ये कभी भी भूलना नहीं चाहिए कि आप कुछ है नहीं, आपसे जो है अस्तित्व कर रहा है और आप जो है अस्तित्व का एक हिस्सा है। आप अस्तित्व है, आप जो है मैं नहीं है। ये आपको लगातार स्मरण रखना है। तो जब ये बात स्मरण रख के आप जो है बात करेंगे, काम करेंगे, तो आपका अहंकार कभी भी नहीं बढ़ेगा। और जीवन में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण काम यही है कि आपका अहंकार ना बढ़े, वो घटता जाए, ख़त्म होता जाए। मैं भी आपसे इतनी इतनी बात करता हूँ, मैं एक ही बात ध्यान में रखता हूँ कि मेरा अहंकार जो है वो क्या बढ़ रहा है, घट रहा है। जब भी मेरा अहंकार खड़ा होना चाहता है, मैं ये बोलता हूँ कि हाँ, ये मैं नहीं हूँ, ये मेरा अहंकार बड़ा, और अपने को ना कुछ सोच लेता हूँ, तो फिर जो है अस्तित्व की जो सहज स्थिति है उसमें पहुँच जाता हूँ। तो मैं आपको भी ये सलाह दूंगा कि ये बात सदा स्मरण रखनी है कि मैं कुछ हूँ नहीं। करना आप जितना भी अच्छा काम हो आप कर सकते हो, जो कुछ भी आप करना चाहते हो कर सकते हो, मगर अगर अहंकार रख के किया तो आपको अहंकार बड़ा बड़ा होते चलाएगा और आपको जीवन को, आपके जीवन को वो बर्बाद करते चला जाएगा। और आप जो कुछ भी करो ये ध्यान में रख, रख कर करो कि मैं नहीं कर रहा हूँ, अस्तित्व से हो रहा है और मैं कुछ नहीं हूँ। ये बात आपको सदा स्मरण में रखनी है, क्योंकि ये सत्य है। हम होते नहीं हैं, ये हमारी मान्यता होती है कि मैं कुछ हूँ, भिन्न हूँ। तो जब आप ये बोलेंगे मैं कुछ हूँ नहीं, जो है अस्तित्व ही है, मेरे ऊपर से जो है जो कर रहा है वो अस्तित्व ही कर रहा है, तो ये सत्य की बात होगी और ये स्मरण करने से ही आपका अहंकार जो है वो ख़त्म हो जाएगा। और इसमें दूसरी बात यह है कि चेतना को प्रेम करना। ये जो चेतना है हमारे जो माइंड के पार का, जो मैं बोलता हूँ, जो आत्मा बोलते हैं, जिसको चैतन्य बोलते हैं, वो सभी जगह होती है, सभी में होती है। एक कंकड़ में भी होती है, एक आदमी में भी होती है, एक जानवर में भी होती है, एक पेड़ में भी, वो सभी जगह उसने घेरा है। जैसे एक सागर में सभी जगह जल ने घेरा होता है, चाहे उसे मछली हो चाहे कोई और जानवर हो, सभी को वो जल वो घेरेगा। ऐसे ही सभी जगह वो चेतना ने हम सभी को घेरा है। तो इसीलिए हम ही, हम जो है वो एक ही चैतन्य है, चाहे कोई पेड़ हो, चाहे कोई जानवर हो, चाहे कोई आदमी हो। लगता है वो कि अलग है, मगर वो अलग है नहीं। जब आप अपने भीतर का उस परम चैतन्य का अनुभव करोगे तो आप ये भी जानोगे कि वो परम चैतन्य जो है मेरा अलग नहीं होता, वो सभी जगह फैलता होता है और दूसरे आदमी भी, भी वो होता है। तो इस तरफ जब आप देखोगे तो आपको ये लगेगा कि दूसरा आदमी दूसरा नहीं होता है, वो भी मैं ही होता हूँ, क्योंकि मैं और वो दोनों को एक ही सागर ने घिरा हुआ होता है। तो सभी को प्रेम करना है, सभी के अंदर तो परमात्मा है ना, सभी के अंदर जो है चेतना होती है, तो इसलिए सभी जो होते हैं वो हम ही होते हैं। तो इसीलिए सभी आदमी को प्रेम करना है, सभी जानवर हो, पेड़ हो, जो कुछ भी हो, पृथ्वी हो, आकाश हो, सभी को आपने प्रेम करना है, क्योंकि वो भी आप ही है। ये बात ऐसी है जैसे अगर आपके पीछे से कोई आया हो और आपको चांट लगा दिया उसने, आपने पीछे मुड़ के देख लिया, अगर वो अपरिचित हो और दुश्मन हो तो आपको बहुत पीड़ा और क्रोध उठ जाएगा कि तूने मुझे क्यों चांटा मारा। मगर अगर पीछे मुड़ के आप देखें तो वो चांटा मारने वाला आपका संबंधी हो, आपका प्रेमी हो, आपका घर वाले हो, तो आपका क्रोध नहीं उठेगा। क्यों? क्योंकि आप ये मानते हैं कि वो आदमी जो है मेरा अपना है, तो अपना आदमी ने जो कुछ भी किया हम उसको माफ़ कर देते हैं, तो उसको हम क्रोध नहीं होता। तो ऐसे ही क्या हो, क्या होता है कि ये सभी लोग जो है ये हमारा ही सदस्य होता है। जैसे एक पेड़ होता है और उसमें हजारों पत्ते होते हैं, तो सभी पत्ते अलग-अलग दिखाई पड़ते हैं, मगर वो सभी पत्ते जो है एक आपस में गुथे हुए होते हैं। तो ऐसे ही हम भी सभी लोग, सभी जानवर जो कुछ भी है अस्तित्व में, वो सभी एक ही परमात्मा में गुथे हुए होते हैं। तो इस हिसाब से सभी से प्रेम करना है, क्योंकि सभी के अंदर परमात्मा है। ये बात आपको स्मरण रखनी है और किसी से क्रोध नहीं करना है। और इसमें तीसरी बात ये है कि अहंकार पर दया करना। जब मैं ये आपको बोल रहा हूँ कि सभी से प्रेम करना, तो फिर प्रश्न ये उठेगा कि जो आदमी गाली देगा, जो दुश्मन है, जो हमको बुरा भला कहता है, तो उसको कैसे प्रेम करें? तो इसमें यह है कि जो आदमी हमारा बुरा कहता है, भला बुरा हम हमारा दुश्मन है, तो उसकी चेतना जो है वो तो हम ही है, तो उसकी चेतना पर तो प्रेम होना चाहिए। मगर उसका जो अहंकार है वो अहंकार कह रहा है कि आप बुरे हो, आप गलत हो, आपको वो निंदा करता है। तो ये जाननी है कि ये जो अहंकार होता है वो एक समस्या होता है। अगर कोई आदमी अहंकार में है तो वो दया का एक पात्र होता है, क्योंकि अहंकार में होना एक बड़ी सज़ा भोगना जैसा होता है। इसलिए जब कोई आदमी गाली करता हो तो आपको ये समझनी है कि बेचारा था तो वो भी चैतन्य, था तो वो भी परमात्मा, मगर उसने अपने अंदर का परमात्मा नहीं जाना और अहंकार में पड़ गया, इसीलिए जो है वो गाली कर रहा है। और जो गाली करने वाला लोग होते हैं, निंदा करने वाले लोग होते हैं, तो वो खुद ही एक पीड़ा में होते हैं। जो आदमी पीड़ा में नहीं है वो दूसरों को निंदा नहीं कर सकता। जो आदमी खुद एक पीड़ा में होता है, खुद एक उलझन में होता है, उसके भीतर जब क्रोध होता है तभी वो बाहर भी दूसरों को क्रोध करता है। तो इसका ये मतलब हुआ कि जो क्रोध करने वाला, निंदा करने वाला आदमी होता है वो समस्या में है, वो एक बंधन में है। तो इसीलिए उस उसके ऊपर दया करना चाहिए।
जैसे हम दया करते हैं ना, कोई लोग अगर मुश्किल में है, है ना, जैसे कोई शराब पीकर गाली देता है तो हम उसको क्षमा कर देते हैं, क्योंकि हमको पता होता है कि ये आदमी जो है शराब पिया हुआ है और जो है उलझन में है, समस्या में है, तो इसके उधर अंदर से गाली जो है वो निकली है, तो इस हिसाब से हम उसको गाली नहीं करते। अगर कोई गरीब हो, भिखारी हो, तो अगर उसने गाली दिया तो भी हम उसको माफ़ कर देते, क्योंकि वो उसको हम ये मान लेते कि वो बेचारा है, भिखारी है, दयावान है। तो ऐसे ही जो लोग भी घृणा करते हैं, किसी को निंदा करते हैं, वो अहंकार के कारण करते हैं। वो उसका इरादा नहीं है आपको गाली करना, मगर उसके अंदर अहंकार है और वो अहंकार जो है वो जलन से, जेलेसी से भरा हुआ है, तो वो भी कुछ कर नहीं सकता, वो बेचारा है, तो उसके अंदर से जो है गाली निकलेगी। तो इसी तरह जो कुछ भी आपके आसपास लोग होंगे, चाहे परिवार में चाहे बाहर संबंधी जो होंगे, और वो जो लोग कहेंगे आपको, उससे आप बुरा मत मानना, आप उनको दया करना, क्योंकि वो लोग समस्या में है, पीड़ा में है, तो इसलिए तो गाली करते ना। कोई अगर खुशी हो, प्रसन्न हो, तो प्रसन्न अवस्था में वो किसी का निंदा नहीं कर सकता भाई। अगर खुद खुद ही किसी पीड़ा में अगर हो तभी वो दूसरे को जो है निंदा कर सकता है। तो इसलिए बात ये समझनी है कि वो आदमी जो है वो तो मैं ही हूँ चेतना के लेवल में, तो इसलिए उसको प्रेम करना है। और उसका अंदर अहंकार है, इस अंदर अहंकार के कारण वो कुछ भरा बुला कहता है, मुझे गाली करता है, तो भी वो माफ़ देने योग्य है, क्योंकि वो समस्या में है, वो शराब पिया हुआ है, वो अहंकार के नशे में है, तो इसी कारण वो जो है करता है। तो उसको जैसे उसने हम पर निंदा किया, हमने भी उसे निंदा नहीं करना है, क्योंकि हमने जाना है ना, हमने ये जाना है कि वो बेचारा है, समस्या में है, पीड़ा में है, तो एक अहंकार का जो दुर्गंधित तालाब है तो उसके अंदर वो है, डूबा हुआ है, तो वहाँ से उसे वही निकलेगा। तो इसीलिए बुरा मत मानना, क्योंकि संसार में बहुत होंगे लोग आसपास, आपका संबंधी होंगे, है ना, तो आपको भला बुरा भला बुरा कहेंगे, तो उसके उससे लेकर आप अगर आपका अहंकार को चोट पहुंचा तो आप गलत ही होंगे, क्योंकि आपको दया आनी चाहिए थी। तो ये बात ये है बनी अभी कि दूसरों के अहंकार पर दया करना और उसके चेतना को प्रेम करना, क्योंकि वो आप ही है, और जो है अपने को ना कुछ समझ के रखना। तो ये तीन बात जो है ध्यान में रखकर जब जिएंगे तो आप खुशहाल में जी जी पाएंगे, सत्य में जी पाएंगे। मित्रों, जो नए हैं उनको मैं ये बोलना चाहूँगा कि आप जो है ये बात को गहरे से अपने जीवन में लागू करने के लिए कुछ ध्यान का, साधना का भी प्रैक्टिस करना होगा। तो वो करने के लिए आप मेरी प्राइवेट साधना की वीडियो देख सकते हैं। उसके लिए आप मुझे बात करें, नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर और लिंक। Thank you.